Welcome to Gyanshree physics lecture. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं joule thomson effect की। हम लोग देखेंगे inversion temperature के कंसेप्ट को, हम लोग जानेंगे joule Thomson coefficient को। Joule thomson effect को समझने के लिए हमें एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट को समझना पड़ेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं पोरस प्लग एक्सपेरिमेंट। इस एक्सपेरिमेंट को समझने के लिए एक छोटा सा स्कीमेटिक डायग्राम मैंने ड्रॉ किया है। ये एक्चुअल सेटअप नहीं है, ये बस डायग्राम है, स्कीमेटिक डायग्राम है। सेटअप में दो चैम्बर होते हैं। ये वाला एक पहला चैम्बर है, इसमें प्रेशर को किसी एक पर्टिकुलर वैल्यू पे मेंटेन किया जाता है। एज्यूम कर लीजिए कि P1 पे मेंटेन किया गया है। इस प्रेशर को एक पिस्टन की सहायता से मेंटेन किया जाता है। सिमिलरली दूसरे चैम्बर में एक दूसरा प्रेशर रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं P2, और उस P2 को भी एक पिस्टन की सहायता से मेंटेन किया गया है। तो दो चैम्बर है, एक में प्रेशर है P1, दूसरे में है P2। और प्रेशर कैसा है? प्रेशर है P1 is greater than P2, मतलब पहले वाले चैम्बर में प्रेशर ज्यादा है कंपेयर टू दूसरा वाला चैम्बर। और ये जो दोनों चैम्बर हैं वो सेपरेटेड हैं with the help of a porous plug. Porous plug क्या होता है? आप ऐसा समझ सकते हैं कि ये एक ऐसा प्लग है जिसमें बहुत सारे टाइनी होल्स हैं। इसका मतलब क्या है कि ये कंप्लीटली ब्लॉक नहीं कर रहा है गैस को, गैस उस पोरस प्लग से पास कर सकते हैं। अब चूंकि गैस जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाएगा, इसका मतलब ये वाला चैम्बर, पहला चैम्बर जिसमें प्रेशर P1 है, वहां से गैस एक्सपैंड करेगा इस पोरस प्लग के होते हुए उस चैम्बर में जहां पे प्रेशर है P2। Okay, एक और रिक्वायरमेंट होता है। रिक्वायरमेंट क्या है कि ये जो चैम्बर है P1, ठीक है, इसमें एक थर्मल बाथ लगाया होता है। थर्मल बाथ मतलब क्या? आप ऐसा समझ लो कि ये वाला चेम्बर में टेम्परेचर को किसी एक पर्टिकुलर वैल्यू पे मेंटेन किया जाता है। सपोज कीजिए कि T1 पे मेंटेन किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो रेड है ना, it just for the representation है, ऐसा एक्चुअल सेटअप नहीं होता है। एक्चुअल सेटअप में कुछ अरेंजमेंट किया जाता है ताकि ये जो पहला वाला चेम्बर है जिसमें प्रेशर ज्यादा है वहां पे एक टेम्परेचर T1 maintain होकर रहे। ओके, एक और अरेंजमेंट किया जाता है, ये जो पूरा एक्सपेरिमेंट है उसको थर्मली इंसुलेटेड कंडीशन में किया जाता है। मतलब ये जो प्रोसेस होना चाहिए वो कंप्लीटली एडियाबैटिक होना चाहिए। मतलब जो गैस का जो सिस्टम है और सराउंडिंग के बीच में कोई भी हीट का एक्सचेंज ना हो, राइट। वही एडियाबैटिक प्रोसेस होता है। इसको हम लोग बोल सकते हैं dQ equals to zero. Adiabatic process है तो हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा है, तो change in heat is equals to zero. Okay, whole process में हो क्या रहा है कि गैस जो है वो एक्सपैंड कर रहा है थ्रू this porous plug, और इस तरह के एक्सपेंशन को हम लोग बोलते हैं थ्रोटलिंग प्रोसेस। तो जब भी गैस इस तरह के पोरस प्लग से एक्सपैंड होता है from high pressure to low pressure region, उसको हम लोग थ्रोटलिंग प्रोसेस बोलते हैं। तो किसी किसी बुक में इस एक्सपेरिमेंट को थ्रोटलिंग प्रोसेस बोल के भी रिफर किया जाता है, या फिर कभी क्वेश्चन में थ्रोटलिंग प्रोसेस बोल के भी आता है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, एवरीथिंग is same. Okay, अब ये हो गया कंप्लीट सेटअप। अब एक्सपेरिमेंट चल रहा है तो कुछ ऑब्जर्वेशंस होंगे, देखते हैं ऑब्जर्वेशन क्या होता है। joule thomson effect में ये जो एक्सपेरिमेंट किए पोरस प्लग, उसमें क्या क्या ऑब्जर्वेशन हुआ। पहला तो ऑब्जर्वेशन होता है कि सपोज कीजिए कि हमने जो थर्मल बाथ रखा था उसमें एक टेम्परेचर था, राइट, और वही टेम्परेचर क्या होगा, गैस का इनिशियल टेम्परेचर होगा, राइट, क्योंकि पहला चेंबर में गैस है तो जो भी टेम्परेचर होगा थर्मल बाथ का वही टेम्परेचर गैस का होगा। तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि मान लीजिए गैस का इनिशियल टेम्परेचर ना एक क्रिटिकल लिमिट से अगर कम रखेंगे, उस केस में क्या होगा कि जब गैस एक्सपैंड करेगा लो प्रेशर रीजन में थ्रू पोरस प्लग तो वो कूल डाउन हो जाएगा, मतलब टेम्परेचर जो होगा वो ड्रॉप करेगा। इसको हम लोग बोलते हैं कूलिंग इफेक्ट होगा, ओके। और ये जो कूलिंग कितना टेम्परेचर ड्रॉप करेगा, ये टेम्परेचर उतना ही ड्रॉप करेगा जितना ड्रॉप इन प्रेशर होगा। मतलब जो ड्रॉप इन टेम्परेचर है वो प्रोपोर्शनल होगा ड्रॉप इन प्रेशर से। जितना ज्यादा प्रेशर में डिफरेंस आएगा उतना ज्यादा टेम्परेचर में डिफरेंस आएगा। अब मान लीजिए कि वो जो टेम्परेचर था इनिशियल टेम्परेचर उसको क्रिटिकल लिमिट पे रखते हैं, उस केस में क्या होगा, जब गैस एक्सपैंड करेगा तो कोई टेम्परेचर में चेंज नहीं होगा, ओके। और अगर टेम्परेचर क्रिटिकल लिमिट से ज्यादा हुआ उस केस में एक्सपेंशन के बाद ना गैस की टेम्परेचर इंक्रीज कर जाएगी, मतलब हीटिंग इफेक्ट होगा। सो डिपेंडिंग अपॉन कि हमने क्या टेम्परेचर रखा है इनिशियल टेम्परेचर, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि हीटिंग होगा कि कूलिंग होगा कि कुछ नहीं होगा, ओके। तो इसी को हम लोग बोलते हैं joule thomson effect. तो अगर आपको क्वेश्चन आता है कि what is Joule Thomson effect, तो आपको लिखना है कि Joule Thomson effect is change in fluid temperature as it flow from higher pressure region to lower pressure region through a porous plug, okay. अब आपको joule thomson effect समझ में आ गया होगा, ठीक है। यहाँ पे वो जो टेम्परेचर है ना, इनिशियल टेम्परेचर, जहां पे हम लोग बोल रहे हैं कि क्रिटिकल टेम्परेचर है, जहां पे कोई चेंज इन टेम्परेचर ऑब्जर्व नहीं होगा, उसको हम लोग मैक्सिमम inversion temperature भी बोलते हैं, ओके। तो कभी-कभी क्या होता है कि क्वेश्चन में बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन आता है कि what is Joule Thomson cooling, उस केस में हमें बताना है कि Joule Thomson cooling is drop in fluid temperature as it flow from higher pressure region to lower pressure region through a porous plug when its temperature is below maximum inversion temperature. Similarly Joule Thomson heating, तो वहां पे हमें हीटिंग वाला कंडीशन को मेंशन करना है। The Joule Thomson heating is increase in fluid temperature as it flows from higher pressure region to lower pressure through a porous plug when its initial temperature is above the maximum inversion temperature. Depending upon question आपको इसको लिखना पड़ेगा। joule thomson effect को कभी-कभी जूल केल्विन इफेक्ट भी बोलते हैं, तो इसमें भी कंफ्यूज नहीं होना है कि कौन सा क्वेश्चन आया है कौन सा नहीं आया, राइट। तो हमें अब सब कुछ पता चल चुका है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये हो क्यों रहा है, इसके पीछे थ्योरी क्या है।
इसके पीछे की थ्योरी को समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उस स्कीमेटिक डायग्राम को थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ भी दो चेंबर है, ये रहा हमारा पहला चेंबर और यहाँ पे दूसरा चेंबर है। सो इनिशियल स्टेट में क्या है ना, गैस पूरी की पूरी पहले वाले चेंबर में है और उस समय इनिशियल स्टेट में प्रेशर है P1, volume है V1 और इंटरनल एनर्जी है U1। और उसके बाद क्या होगा, गैस जो है वो एक्सपेंड करेगी through this porous plug, right, और एक्सपेंड करते करते पूरे दूसरे वाले चैम्बर में पहुंच जाएगी। और उस केस में मान लीजिए प्रेशर है P2, volume है V2 and internal energy है U2। ये रहा हमारा इनिशियल स्टेट, ये रहा हमारा फाइनल स्टेट। ओके, हमें पता है प्रेशर P1 जो है वो ग्रेटर है P2 से, इसीलिए गैस जो है एक्सपेंड कर रही है। अब ये पूरे प्रोसेस में कितना वर्क डन हुआ, तो वर्क डन हमें पता है PdV, right. यहाँ पे वर्क डन दोनों तरफ हो रहा है, पहले वाले चैम्बर में भी दूसरे वाले चैम्बर में भी। पहले वाले चैम्बर का वॉल्यूम V1 से डिक्रीज करके जीरो हो रहा है, दूसरे वाले चैम्बर का वॉल्यूम जीरो से इंक्रीज करके V2 हो रहा है। तो हमने क्या किया है, टोटल वर्क डन निकाल दिया P1 dV, इसको इंटीग्रेट कर दिया V1 to zero plus zero to V2 P2 dV। इसको सॉल्व करने से हमें सिंपली मिल गया minus P one V one plus P two V two. Okay, हमें पता है कि ये एक्सपेरिमेंट जो है वो किस में हो रहा है, एडियाबैटिक कंडीशन में, तो dQ है जीरो, तो वो हमें याद रखना है। हम क्या करते हैं, फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics लेते हैं, वहां से मिलेगा dQ equals to du plus W। Okay, अब dQ क्या है, जीरो है, और du क्या होगा, U2 minus U1। तो जस्ट सब्स्टिट्यूट कर दीजिए du को, W को, dQ को, यहाँ पे हमने सब्स्टिट्यूट कर दिया। अब यहाँ से इनिशियल और फाइनल स्टेट को अलग अलग कर लीजिए, तो हमें एक रिलेशन मिलेगा U2 plus P2 V2 equals to U1 plus P1 V1। ये है क्या, याद करने की कोशिश कीजिए, मैंने एक वीडियो में इंथैल्पी को पढ़ाया था। इंथैल्पी जो होता है वो होता है U plus PV, यानी H1 is equals to H2। Enthalpy in initial state is equals to enthalpy in final state. मतलब जो है इंथैल्पी ये पूरे प्रोसेस में क्या है, कंजर्व्ड है, यानी ये जो प्रोसेस है इसको हम लोग बोलेंगे आइसेंथैल्पिक प्रोसेस। ओके, इंथैल्पी जो है वो कांस्टेंट है। बट यहाँ पे गौर करने वाली बात है, ये जो एक्सपेरिमेंट हो रहा है ना, वहां पे जो इंटरमीडिएट प्रोसेस है ना वो इक्विलिब्रियम में नहीं है, राइट। तो हम लोग सिर्फ इनिशियल और फाइनल स्टेट की ही बात कर सकते हैं, बीच में क्या हो रहा है उसके हमें नहीं पता है। तो हम लोग ये कमेंट जरूर कर सकते हैं कि इनिशियल और फाइनल स्टेट की इंथैल्पी सेम है, बट अगर आप क्वेश्चन करेंगे कि बीच में इंथैल्पी क्या सेम थी या नहीं थी, तो इसके ऊपर हम लोग कमेंट नहीं कर सकते। बट हमने एक चीज एज्यूम किया था कि ये जो प्रोसेस है वो क्वासी स्टैटिक है।
इसीलिए हम लोग रिलेशंस ऑफ Thermodynamics को यूज कर पा रहे हैं, लेकिन हम लोग कुछ कमेंट नहीं कर पाएंगे, we can not be sure. Okay, अब हमें पता चल चुका है कि ये जो पूरा प्रोसेस है वो आइसेंथाल्पिक है। ओके, हमने देखा था कि इस एक्सपेरिमेंट में टेम्परेचर चेंज हो रहा है, राइट, गैस की टेम्परेचर चेंज हो रही है और जो चेंज इन टेम्परेचर है वो डिपेंड कर रहा था। हमने बात किया था कि जो ड्रॉप इन टेम्परेचर होगा वो डिपेंड करेगा कि प्रेशर में कितना डिफरेंस है, मतलब टेम्परेचर जो है वो चेंज हो रहा है with respect to pressure. Okay, तो हम लोग एक रिलेशन फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो हमें पता चल चुका है कि ये जो प्रोसेस है वो आइसेंथाल्पिक है। तो इंथैल्पी क्या है, H equals to U plus P V, और डी एच हो जाएगा यहाँ से D U plus P D V plus V D P. Just इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, राइट, इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया, हमें ये मिल गया। फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ ऑफ Thermodynamics को अगर आप कंबाइन करेंगे, फर्स्ट लॉ से हमें क्या पता है dQ equals to D U plus P D V, और सेकेंड लॉ ऑफ Thermodynamics से हमें क्या पता है dQ equals to T D S. तो उसको कंबाइन करके हम लोग ऐसा कुछ लिख सकते हैं। इस रिलेशन को हम यूज करेंगे, इसमें इसमें प्लग कर दीजिए तो ये हो गया dH equals to T D S plus V D P, right. मैंने टीडीएस इक्वेशन पढ़ा है, उस टीडीएस इक्वेशन वाले वीडियो में आपने देखा था कि सेकेंड टीडीएस इक्वेशन जो होता है TdS equals to CPdT minus T del V del T P dP. इस रिलेशन को यूज करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे यूज करते ही हमें मिल गया dH equals to CPdT minus T del V del T P dP plus V dP. Okay, अब कुछ नहीं करना है, हमें बस कंडीशन लगाना है। चूंकि प्रोसेस आइसेंथाल्पिक था तो डीएस तो जीरो ही होना है, तो डीएच को हमने जीरो कर दिया, डेल टी को यहाँ से सेपरेट आउट कर लिया, तो डेल टी इक्वल्स टू आ गया one upon C P T del V del T P minus V D P. यहां से हम लोग लिख सकते हैं म्यू, म्यू जो है वो है joule Thomson coefficient और ये होता है डेल टी डेल पी। ये हमें बताता है कि टेम्परेचर कैसे चेंज कर रहा है विथ रिस्पेक्ट टू प्रेशर, मतलब rate of change of temperature with respect to pressure बताता है एट कांस्टेंट इंथैल्पी, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो म्यू की वैल्यू हो गई one upon C P T del V del T P minus V. इसको हम लोग यूज करेंगे नेक्स्ट वीडियो में और वहां पे ना बहुत सारे कैलकुलेशन करेंगे। पहले यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखिए टेम्परेचर क्या है डेल टी और प्रेशर क्या है del P. Pressure del P को हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो ये ऑलवेज नेगेटिव आएगा क्योंकि फाइनल स्टेट का जो प्रेशर है वो लोअर है compare to initial state, so del P always negative होगा। उस केस में डेल टी को हम लोग लिख सकते हैं म्यू डेल पी। अगर म्यू की वैल्यू पॉजिटिव हुई so mu del P overall हो जाएगा negative, so drop in temperature होगा, यानी mu greater than zero indicate कर रहा है कूलिंग इफेक्ट को।
म्यू जीरो होगा तो क्या होगा, del T is equal to mu times del P, mu zero यानी del T equals to zero यानी नो चेंज इन टेम्परेचर। और म्यू अगर नेगेटिव हुआ उस केस में del T equals to mu del P, del P already negative है, म्यू भी नेगेटिव हो जाएगा, so negative multiply by negative becomes positive, right. So del T हो जाएगा positive. Positive mu cooling, zero mu no change in temperature, negative mu heating. अब यहाँ पे एक चीज गौर करने वाली है, म्यू जब जीरो हो रहा है तो क्या हो रहा है, नो चेंज इन टेम्परेचर, यानी वही है मैक्सिमम inversion temperature. तो मैक्सिमम inversion temperature को हम लोग बोलेंगे म्यू इक्वल्स टू जीरो। और यहां से सिंपल एक कंसेप्ट निकल के आएगा, अगर इस रिलेशन को यूज करेंगे तो जब भी T del V del T P minus V zero होगा जिस जिस केस पे, वो हो जाएगा हमारा मैक्सिमम inversion temperature का केस, राइट। ये जो रिलेशन है वो काफी इंपॉर्टेंट है, ये हमें एक inversion curve की जानकारी देता है। Inversion curve क्या होता है, अगर मान लीजिए आप एक ग्राफ पेपर ले लीजिए, उसमें एक एक्सिस पे टेम्परेचर को प्लॉट कीजिए, दूसरे पे प्रेशर को, और उस ग्राफ पे इस इक्वेशन को प्लॉट करने की कोशिश कीजिए। जो कर्व हमें मिलेगा उसे हम लोग बोलेंगे inversion curve, और वो कर्व काफी इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है चलिए देखते हैं, उसको समझते हैं कर्व को ड्रॉ करके। तो ये रहा हमारा टीपी प्लेन पे कर्व, ये नाइट्रोजन गैस के लिए, ओके। तो ये रहा हमारा ये वाला इक्वेशन, ये जो सॉलिड ब्लैक लाइन है मोटा सा, ये वही inversion curve है। यानी इस कर्व के हर एक पॉइंट पे म्यू की वैल्यू जीरो है, यानी नाइदर हीटिंग नॉर कूलिंग। तो अगर आपने एक बार इस कर्व को प्लॉट कर लिया तो आपको पता चल चुका है कि हम किस टी और किस पी से स्टार्ट करेंगे तो हीटिंग होगा, और किस पे स्टार्ट करेंगे तो कुछ नहीं होगा, नाइदर हीटिंग नॉर कूलिंग, और कहां से करेंगे तो कूलिंग होगा। अब चूंकि ये जो पूरा प्रोसेस है वो आइसेंथाल्पिक है, मतलब इंथैल्पी कांस्टेंट है, तो हम कहीं भी रैंडम पॉइंट से नहीं शुरू कर सकते। तो यहाँ पे देखिए, ये मैंने बहुत सारे लाइन को यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, one two three four five six, ये सारे लाइन्स हैं, ये आइसेंथाल्पिक है, मतलब इस लाइन पे इंथैल्पी जो है वो कांस्टेंट है। तो हम किसी एक ही लाइन पे शुरू करते हैं, फॉर एग्जांपल लाइन नंबर थ्री पे। अगर हम लोग इनिशियल कंडीशन ई के पास लेते हैं तो हो जाएगा कूलिंग, ओके। तो अगर आप inversion temperature के अंदर में कोई एक पॉइंट को लेंगे, जैसे ई पे लेंगे तो कूलिंग इफेक्ट होगा, डी पे लेंगे तो कूलिंग इफेक्ट होगा। अगर आप सी पॉइंट पे लेते हैं जो इस कर्व पे रहता है तो उस पे क्या होगा, हीटिंग और कूलिंग कुछ नहीं होगा। और जब आप कर्व के आउटसाइड कोई भी पॉइंट लेते हैं, सपोज कीजिए बी और ए, इस केस में हीटिंग होगा। तो अगर किसी भी गैस का, किसी भी फ्लूइड का अगर आपको inversion curve पता है तो आप डायरेक्टली वहां से पॉइंट को चूज कर सकते हैं। और इसको यूज किया जाता है गैस के लिक्विफिकेशन में। तुरंत हम लोग यहाँ से आइडिया लगा सकते हैं कि कहाँ से शुरू करेंगे तो गैस जो होगा टेम्परेचर ड्रॉप करेगा, ओके।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, कुछ रियल गैस, आइडियल गैस के लिए म्यू को कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे और वहां से और सारे फिजिक्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.